हेलो बच्चों मैं कॉमल सोनी आपकी केमेस्ट्री टीचर आज का हमारा टॉपिक है 12th क्लास, 2nd चैप्टर, सॉलुशन, विलियन ये केमेस्ट्री का बहुत इंट्रेस्टिंग टॉपिक है और इसे पढ़ने में आपको बहुत मज़ा आने वाला तो आज हम स्टार्ट करते हैं विलियन की डेफिनीशन से विलियन का मतलब होता है कि इसमें 2 या 2 से अधिक कॉम्पोनेंट्स मिले होते हैं और ये कॉम्पोनेंट्स जो हैं वो होमोजीनस होते हैं होमोजीनस मतलब समांगी विलियन, समांगी मिश्चरन होता है उसे हम विलियन कहते हैं दो या दो से अधिक components के mixture को जो की homogeneous होता है उसे हम विलियन कहते है solution कहते है इसमें मुख्य दो अवेम होते हैं दो components होते हैं एक होता है विलायक और एक होता है विले विलायक जिसे हम solvent भी बोलते हैं और विले जिसे solute बोलते है किसी विल्यन में उसे हम feasible कहते हैं और जो कम मात्रा में उपस्तित होता है उसे solute कहते हैं solvent जो होता है वो विलियन की बहुत तिक अवस्था निर्धारित करता है कि वो ठोस में होगा कि द्रव में होगा या gases state में होगा वो उसको निर्धारित करता है यारि कि ये अधिक मातरा में है अब मैं आपको एक एक एकजामपल बताती हूँ इसके लिए अगर हम एक गिलास प अगर हम शक्कर की मातरा ज्यादा ले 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 और पानी को कम डाले तो हमारे पास में रहेगा सुगर शिरफ जिसको हम बोलते हैं वहां पर सॉल्वेंट शक्कर होगी और सॉल्लूट जो है वो पानी होगा यानि कि पानी की कम मातरा है और शक्कर की ज्यादा मातरा जिसकी मा मात्रा होती है उसे हम solute बोलेंगे तो बहुत ही कवस्ता के आधार पर विलियन जो है वो कहीं परकार से हो सकते हैं यानि कि वो gaseous state में हो सकते हैं solid state में हो सकते हैं या liquid state में हो सकते हैं अब इनके solvent और solute के basis पे ये 9 परकार से हो सकते हैं यानि कि gas में gas हो सकती है यानि कि gas solvent में gas solute गुलावा हो gas विलाइक में gas विले गुलावा हो या फिर gas में द्रव गुलावा हो या फिर gas में ठोस गुलावा हो उसी तरह से द्रव में gas, द्रव में द्रव, द्रव में ठोस या फिर ठोस में gas, ठोस में द्रव या ठोस में ठोस ये भी हो सकता है इसी तरह से नौ तरह के हमारे पास में solution हो सकते हैं नौ तरह से solution के examples क्या हैं उनको भी हम देख लेते हैं gas में gas का example होता है oxygen and nitrogen का mixture हवा जो होती है वो gas में gas का example होता है यानि कि solvent इसमें gas होती है और solute भी इसमें gas होती है तो ये है हवा या फिर ऑक्सिजन नाइटरोजन का लिक्षर है या फिर दो gases आपस में mix होने वाली gases होमोजेन兩個 mixture अगर बनाती है तो ये gas में gas का example है यहाँ गैस में द्रו का example है battle या chloroform तथा nitrogen का mixture 643 यहाँ पर liquid है और nitrogen यहाँ पर gas है nitrogen gas में जब chloroform गुलीवी है तो वो liquid in gas का example है तीसरा है solid in gas solid in gas कपूर जो होता है जैसे कि आपको पता है कपूर में sublimation होता है sublimation का मतलब ये direct toast से gas में change हो जाता है तो कपूर जो है वो toast से direct gas में change होता है यानि कि toast से वो gas में जाकर गुल गया है इसका मतलब toast जो है वो gas में गुलीवी है धुआ भी इसका एक अच्छा example है जो rate की कण होते है या फिर जो carbon की कण होते है वो हवा में घुलेवे होते है एर में घुलेवे होते है तो toast gas में गुलीवी है आन्धी इसका एक अच्छा example है चोथा नमबर का हमारा विलियन हो गया द्रव में गैस द्रव में गैस होता है soda water soda water जैसे liquid होता है उसमें gas भरिवी होती है तो द्रव में gas का अच्छा एक्जामपल है soda water या फिर gel में गुलीवी oxygen द्रव में द्रव का एक्जामपल हो जाएगा दूद और जल प्लस अलकोहल जो होमोजीनस मिक्शर बनाते हैं वो इनके एक्जामपल होंगे द्रव में ठोस जल में शकर शुगर मिली वी हो या जल में नमक गुलावा हो तो ये द्रव में ठोस का एक्जामपल हो जाएगा ठोस में gas का example हो जाएगा पैलेडियम जो दातु होती है उस पर हाइड्रोजन अधी शोशित होती है तो ये इसका एक अच्छा example है या फिर चार कॉल जो होती है वो बहुत सारी gases को अपनी ऊपर अधी शोशित कर लेती है तो ये भी इसका एक्जामपल हो सकता है कि ठोस में गैस का अधी शोचन होना उसमें ठोस में गैस होना या फिर हम कह सकते हैं स्पंज जो होता है जो कि उसमें चोटे-चोटे छेद होते है तो उसमें ठोस में गैस का अच्छा एक्जामपल है ठोस में द्रव का एक्जामपल हो जाएगा पारा और सोडियम का अमलगन पारा और सोडियम का मिक्ष्टर जो होता है वो इसका एक अच्छा एक्जामपल है ठोस में ठोस का एक्जामपल हो जाएगा मिश्रिधातु जो मिश्रिधातु होती है वो ठोस में ठोस का एक्जामपल होता है तामबा और सोना सोने में तामबे की मातरा कुछ अशुद्धी मिलाए जाती है तो ये जो है ये भी ठोस में ठोस का अच्छा एक्जामपल है अब हम यह देखते हैं कि होमोजीनस मिक्षर है हिट्रोजीनस मिक्षर क्या है होमोजीनस मिक्षर जैसे नमक जल में घुलावा है यानि शक्कर जल में घुलीवी है तो यह होमोजीनस मिक्षर बनते हैं यानि कि हम इसको मिक्षर बनने के बाद उसको आसानी से अलग नहीं कर स जो होमोजीनेस मिक्चर होते हैं इन में कॉंपोनेंट्स को अलग-अलग नहीं किया जा सकता है लेकिन हिट्रोजीनेस में कॉंपोनेंट्स को अलग-अलग किया जा सकता है और एक और इसका एक्जामपल है कारबन तथा सल्फर अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरी वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए तेंक यू